स्ट्रीट स्टाइल करारी करारी आलू टिक्की बनाना सीखेंगे आज और इन्हीं से जानेंगे कि कैसे बनाते हैं, कौन से मेज़रमेंट लेते हैं ये, जिससे कि इनकी टिक्की इतनी करारी करारी और स्वादिष्ट बनती है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। टिक्की के लिए इन्होंने आलू पहले से उबाल के रख लिए हैं, छील लिए हैं और इन्हें कर रहे हैं ये कद्दूकस। टोटल पाँच किलो उबले हुए आलू लिए। आलू हो गए हैं कद्दूकस। इसमें डाल देंगे अब थोड़ा सा हरा धनिया। और जो टिक्की है ना, वो करारी करारी किससे बनती है, उसके लिए डालते हैं इसमें अरारोट। तो जैसे इन्होंने पाँच किलो लिए हैं उबले हुए आलू तो 500 ग्राम डालेंगे इसमें अरारोट। अगर आप घर पर थोड़ी क्वांटिटी में बना रहे हैं तो जैसे आपने एक किलो आलू लिए हैं उबले हुए तो 100 ग्राम डाल देंगे उसमें अरारोट। थोड़ा सा डाला है इन्होंने नमक। नमक बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करते हैं इसमें, अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए आप, इन्होंने बिल्कुल इसे डो की तरह गूथा नहीं है, केवल अरारोट को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और जो उबले हुए आलू लें, उन्हें पहले पूरी तरह से ठंडा कर लें, उसके बाद आप कद्दूकस करें। हैं ये आलू टिक्की घी में तो इनके पास बहुत ही बड़ा सा तवा होता है आलू टिक्की को सेकने के लिए, और घी को पहले ये गरम कर लेंगे अच्छे से। और साथ में ये इन्होंने मटर ले लिए हैं उबले हुए, और इसमें पहले से इन्होंने नमक डालकर इसे उबाल लिया है। इसमें डाल देंगे ये थोड़ा सा हरा धनिया, बहुत ही थोड़ा सा डाल रहे हैं ये हरा धनिया। आलू टिक्की को करारा करारा सेकने में लगता है बहुत ही टाइम, तो ये पहले से कुछ तैयारी करके रख लेते हैं। जैसे कि ये जो इन्होंने डो बनाया हुआ है आलू का, उसमें से टिक्की बनाकर और इन्हें थोड़ा सा फ्राई करके रख लेंगे तवे पर ही। टिक्कियों को पलटकर दूसरी साइड से भी थोड़ा थोड़ा सेकेंगे। और जब ये दोनों साइड से थोड़ी थोड़ी सिक जाएँगी, उसके बाद ये सभी टिक्कियों को इस तरह तवे के साइड में लगा देंगे। और जब भी कोई कस्टमर आएगा और टिक्की खानी होगी तो वो ऑर्डर देंगे, उसके बाद ये टिक्की बनाना शुरू करेंगे, मतलब इसे फिर से फ्राई करेंगे। अभी जैसे कि मैं बनवा रही हूँ इनसे एक टिक्की, तो ये इन्होंने टिक्की डाल दी है, इसको थोड़ा सा दबाकर डाला है जिससे कि अंदर तक अच्छे से सिक जाएगी ये। और तवे के साइड में ही इन्होंने रख दिए हैं ये उबले हुए मटर, जिस पर डालेंगे हरी मिर्च, हरा धनिया, अदरक और प्याज। इससे क्या होगा, जो मटर है ना ये भी थोड़ी सी गर्म हो जाएँगी और जो टिक्की है हमारी बिल्कुल गर्मा गर्म सर्व होगी। टिक्की अच्छे से सिक गई है, साइड में इन्होंने तवे के रख लिया इसको, जिससे कि इसका एक्सेस ऑयल जो है वो तवे पर ही नीचे निकल जाएगा। और डाल रहे हैं इसमें कुछ मसाले, काला नमक, सफ़ेद नमक, चाट मसाला, जीरा पाउडर भी डाला है। अब इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा कट कर दिया है इस टिक्की को। सर्व करने के लिए निकाल रहे हैं ये मिट्टी वाली कटोरी में।
मैं तो कभी कभी जब घर पर बनाती हूँ तो उबले हुए मटर स्किप कर देती हूँ। केवल आलू टिक्की बनाकर उसके ऊपर खट्टी, मीठी और हरी चटनी डालकर, दही डालकर सर्व करती हूँ और मसाले डालकर। अगर आप इस तरह से बनाना चाहें तो इस तरह से भी बना सकते हैं। बस ये डाल रहे हैं इसके ऊपर ये मीठी चटनी, हरी चटनी और ये फेंटा हुआ दही। ऊपर से डालेंगे इसमें प्याज और जीरा पाउडर, थोड़ा सा हरा धनिया और ये तैयार हो गई गर्मा गर्म आलू की टिक्की। तो मैंने बताया है इस तरीके से कि अगर आप घर पर बनाएँगे ये आलू टिक्की तो बिल्कुल परफेक्ट इनके जैसी ही बनने वाली है। कुछ टिप्स मैंने अपनी भी ऐड की हैं, जिससे कि आपकी जो टिक्की है ना वो कभी बिगड़े ना। तो ट्राई ज़रूर करके देखें आप भी घर पर इस रेसिपी को और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी और कौन सी रेसिपी आप देखना चाहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you, bye.